जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Spasmindon Paediatric Drops बच्चों में एसिडिटी, गैस, इन्फेक्शन या गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट की बीमारियों के कारण होने वाले पेट में दर्द, ब्लोटिंग और पेट में ऐंठन का इलाज करने में मदद करता है। यह गट की मांसपेशियों को आराम देकर और अतिरिक्त गैस को शोषित करके काम करता है। Spasmindon paediatric drops irritable bowel syndrome के लक्षणों को नियंत्रित करने में भी मदद करता है। भोजन से पहले या डॉक्टर द्वारा सुझाए गए अनुसार अपने बच्चे को Spasmindon Paediatric Drops की निर्धारित खुराक मुंह के रास्ते से दें। आपके बच्चे के डॉक्टर इस दवा को कई दिनों तक लेने के लिए कह सकते हैं, लेकिन इसे डॉक्टर से परामर्श किए बिना दो सप्ताह से अधिक समय तक नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अधिक और लंबे समय तक इस्तेमाल करने से आपके बच्चे पर खराब प्रभाव पड़ सकता है। इसके अलावा अचानक खुद से दवा का सेवन बंद ना करें, क्योंकि इससे वापस लक्षण आ सकते हैं या बच्चे की स्थिति और खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य अस्थायी साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, कब्ज, डकार, दृष्टि संबंधी समस्याएं, भूख में कमी और सुस्ती शामिल हैं। यदि ये होते हैं तो जैसे जैसे आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल होगा ये कम हो जाएंगे। यदि इस साइड इफेक्ट में सुधार नहीं होता है या आपके बच्चे को इससे परेशानी होती है तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। आपको अपने बच्चे की सभी दवाओं के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको पहले कभी एलर्जी, किसी भी खाद्य उत्पादों के प्रति इंटॉलरेंट, पेट में गड़बड़ी, लिवर में खराबी, किडनी में खराबी या जन्म दोष आदि समस्या हुई है तो इसके बारे में डॉक्टर को बताएं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।